अमेरिका के अलबामा राज्य के सुप्रीम कोर्ट में एक फैसले के मुताबिक फ्रोजन एम्ब्रियो यानी कि सुरक्षित भ्रूण को बच्चा ही माना जाएगा। अगर कोई इसे नष्ट करता है तो उसे दोषी ठहराते हुए केस चलाया जाएगा। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari media. अब इस फैसले पर विवाद खड़ा हो गया। कुछ लोगों का कहना है कि ये हजारों साल पुराने दौर में लौटने जैसा है। कुछ लोग मानते हैं कि इसे भ्रूण हत्या जैसे अपराध को भी रोका जा सकता है। इस फैसले की वजह से राज्य में कई IVF सेंटर्स बंद हो सकते हैं। ये फैसला क्यों इतना खास है, चलिए जानते हैं। अमेरिका इतिहास में अबॉर्शन, एम्ब्रियो और प्रेगनेंसी से जुड़े कई मुद्दों पर बहस तो चलती रहती है। ये पहली बार हुआ है कि किसी राज्य के सुप्रीम कोर्ट ने भ्रूण पर इतना अहम फैसला दिया हो। सबसे बड़ा फैसला तो यही है कि ऐसे देश में, ऐसे कई देश हैं जहां पर फ्रोजन एम्ब्रियो का चलन है, वहां इसका क्या असर होगा। अलबामा की बात कर ली जाए तो पहले से मौजूदा फ्रोजन एम्ब्रियो का क्या होगा। एक website के मुताबिक IVF जैसे फर्टिलिटी प्रोवाइडर्स का क्या करेंगे, क्योंकि एक तरह से अगर कोई भ्रूण खराब होता है या किसी की वजह से वो खराब हो रहा है तो उस पर कसूरवार माना जाएगा उस इंसान को और उस पर कार्रवाई की जाएगी। अलबामा की बात करें तो पहले से मौजूदा फ्रोजन एम्ब्रियो का क्या होगा। एक website के मुताबिक IVF जैसे फर्टिलाइजर प्रोवाइडर्स का क्या होगा, क्योंकि एक तरह से अगर देखा जाए किसी भ्रूण को अगर खराब किया जाएगा या अगर किसी के कारण ये खराब होगा तो उस पर कानूनी कार्रवाई करी जाएगी और उसे बार-बार कोर्ट में भी आना पड़ेगा। पहले ये प्रोसेस काफी महंगा है, अब और भी महंगा हो जाएगा। बुधवार को यूनिवर्सिटी ऑफ अलबामा ने अपने सभी IVF ट्रीटमेंट्स पर रोक लगा दी। कहा पहले तमाम रूल सामने आने चाहिए। दूसरे राज्य में ऑपरेट कर रहे IVF सेंटर्स को डर है कि अगर उनके राज्य में कानून लागू हो गया तो द हिल website के मुताबिक अमेरिका में एक साल में जितने बच्चे जन्म लेते हैं उनमें से महज दो परसेंट का जन्म IVF और रिप्रोडक्टिव तरीके से होता है। 2023 में पब्लिश एक मेडिकल जर्नल के मुताबिक दुनिया में इस वक्त 1.20 करोड़ लोग ऐसे हैं जिन्होंने जीवन की शुरुआत मां के गर्भ से नहीं बल्कि किसी लैब के जार से की है। दुनिया भर में हर तीन मिनट में चार ऐसे बच्चे जन्म करते हैं जो कि IVF से पैदा हुए। 1978 में शुरू हुई इस IVF तकनीक की मांग अब इतनी ज्यादा बढ़ गई है कि लगातार बढ़ते IVF सेंटर्स मांग को पूरा भी नहीं कर पा रहे और लोग वेटिंग में हैं। अब सवाल ये है कि अगर फ्रोजन एम्ब्रियो की वजह से IVF सेंटर्स का क्या होगा, अगर ये कानून दुनिया भर में लागू हो गया तो इनके साथ क्या किया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी और जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।